देखिए स्टूडेंट्स, अब हम Electric Dipole के कारण विभव निकालना है और इसका हम एक स्पेशल पॉइंट लेते हैं, स्पेशल कंडीशन लेते हैं Electric Dipole के कारण किसी भी बिंदु पर। अब जाहिर है किसी भी बिंदु पर लिख दिया हमने, किसी भी बिंदु पर लिख दिया, तो इसका मतलब तो ये हुआ, किसी भी का मतलब तो ये हुआ इसमें अक्ष भी आ गया और निरक्ष भी आ गया। तो अब हम ऐसे फार्मूले को डेरिवेट करेंगे, ऐसे फार्मूले को डेरिवेट करेंगे जिससे अभी जो हमने दो अभी किए थे डेरिवेशन, उन दोनों का डेरिवेशन इसके अंदर होगा। माने जो अभी हमने किए थे वो दोनों डेरिवेशन इसके अंदर शो होंगे और ये डेरिवेशन नंबर तीन कहलाएगा, लेकिन वो वाले जो पीछे हम कर चुके हैं वो दोनों इसके अंदर आएंगे। तो यानी ये स्पेशल डेरिवेशन है, इसको ध्यान से करेंगे। एक अकेला यही डेरिवेशन ऐसा है कि वो दोनों को सॉल्व कर सकता है। अगर किसी को वो दोनों नहीं आते और ये आता है तो इससे वो दोनों सवाल हल हो जाएंगे, लेकिन उन दोनों से ये हल नहीं होगा। तो ठीक है, इसे आगे बढ़ाते हैं। देखिए अब हमने क्या लिखा है, Electric Dipole का किसी बिंदु पर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, किसी भी बिंदु पर लिखा है तो किसी भी बिंदु पर। अब देखिए हमने सबसे पहले ड्रॉ किया डाइपोल, डाइपोल ड्रॉ किया, ये है माइनस क्यू और ये है plus Q, minus Q plus Q, इसका मिड पॉइंट ओ, ये एल डिस्टेंस, ये एल डिस्टेंस। अब किसी भी यहां तो ले नहीं सकते क्योंकि ये तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, अगर मैं यहां ले लूंगा तो ये लंब समद्वि, ये लंब समद्विभाजक कहलाएगा या परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कहलाएगा, तो ये लाइन नहीं ले सकते, यहां नहीं ले सकते क्योंकि ये तो भैया अक्ष है और ये निरक्ष है और वो हम कर चुके हैं और हमने यहां लिखा है किसी भी बिंदु पर, तो जाहिर है हम यहां ले सकते हैं। तो या तो आप यहां मानिए क्योंकि ना तो ये अक्ष पे है और ना निरक्ष पे है, यहां मानिए ये भी ना अक्ष पे है ना निरक्ष पे है, यहां मानिए ये भी ना अक्ष है ना निरक्ष है, यहां मानिए ये भी ना अक्ष है ना निरक्ष है। कहने का मतलब है अक्ष और निरक्ष को छोड़कर कहीं भी आप मान सकते हैं। फिर से सुनिए लाइन, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि अक्ष पर और निरक्ष पर छोड़कर आप कहीं भी ले सकते हैं। इसका अक्ष छोड़ दीजिए, अक्ष किस जगह होंगे, यहां होगा अक्ष और यहां होगा अक्ष, छोड़ दो। निरक्ष कहां होगा, यहां निरक्ष होगा, यहां निरक्ष होगा। ये दो पॉइंट छोड़ दो, ये वाले, और ये दो ये छोड़ दो। कितने पॉइंट छोड़ दो, चार। चार के अलावा आप कहीं भी, कहीं भी अगर मार्क करेंगे, कहीं भी अगर मार्क करेंगे, कहीं भी अगर पॉइंट ऐसे टच करेंगे तो वो किसी भी बिंदु पर होगा, क्योंकि वो तो ना निरक्ष होगा और ना अक्ष होगा। तो कितने, दो पॉइंट अक्ष के छोड़ दिए, दो निरक्ष के छोड़ दिए, उसके अलावा सारे प्लेसेस, सारे पॉइंट, सारी जगह कौन सी होंगी, वो होंगी किसी भी बिंदु पर। माने स्पेशल केस होगा ये, ये एक स्पेशल केस है, इसमें वो दोनों कंडीशंस आ जाएंगी जो हमने अभी पढ़ाई हैं।
अब देखो इसके लिए हम करेंगे क्या, इसको निकालने के लिए थोड़ा सा इसके दो तरीके हैं, लेकिन पहले मैं आपको लॉन्ग वे में बताता हूं, फिर मैं एक और वे में बताऊंगा जो थोड़ा छोटा है, लेकिन इसमें चूंकि मैथ लगी हुई है तो इससे आपकी मैथ और अच्छी हो जाएगी। ये मैथ के लिए भी बहुत अच्छा डेरिवेशन है। इसमें आपको मैथ के ट्रिग्नोमेट्री के कुछ फार्मूले सीखने को मिलेंगे जो आपके मैथ में बहुत काम आएंगे। कभी आप मैथ की कोई प्रॉब्लम में आप नहीं कर पाएंगे सॉल्व, कोई अगर सम ऐसा है जिसमें ये लग रहा है तो आप कहेंगे कि ये अगर हमें पता होता तो हम सवाल कर देते। बहुत अच्छा तरीका मैं आपको सिखाऊंगा, मैथ का रूल इसमें लगा के दिखाऊंगा। देखिए मैंने ये पॉइंट ले लिया। अब इस पॉइंट को भाई, इस पॉइंट की जो डिस्टेंस नापी जाएगी वो तो मिड पॉइंट से नापी जाती है, डाइपोल के मिड पॉइंट से नापी जाती है, तो डाइपोल के मिड पॉइंट से इसको ज्वाइन कर दो। डाइपोल के मिड पॉइंट से हमने क्या करा, इसको ज्वाइन कर दिया। ये डाइपोल का मिड पॉइंट हो गया, ज्वाइन हो गया। डाइपोल के मिड पॉइंट से इसे ज्वाइन कर दिया। कितनी डिस्टेंस, इसी को तो मानते हैं डिस्टेंस, तो इसी को, इसी को तो मेजर करते हैं सबसे पहले, तो ये आर है। अब ये वाली डिस्टेंस तो हमें दी होती है, गिवन होती है, आर होती है, यहाँ मानते हैं आर, लेकिन ये डिस्टेंस तो हमें निकालनी पड़ेगी। अब क्योंकि अब मैं लिखूंगा, जब, जब मैं लिखूंगा माइनस क्यू चार्ज के कारण पॉइंट सी पर पोटेंशियल या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या विभव, तो मुझे इस डिस्टेंस की जरूरत होगी ना, लेकिन ये डिस्टेंस मेरे पास है नहीं, इसी को निकाल के हम दिखाएंगे। तो अब हम इसको ज्वाइन कर दे रहे हैं, ये हमने डॉट डॉट करके इसको ज्वाइन कर दिया। और जब मैं लिखूंगा प्लस क्यू के कारण बिंदु सी पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, तो मैं क्या करूंगा, तो मुझे इस डिस्टेंस की जरूरत होगी। तो कहने का मतलब ये दो डिस्टेंस मुझे निकालनी है। अब कैसे निकालेंगे, इसका तरीका सीखो। इसे निकालने के लिए हमने क्या करा, इस एंगल को मान लिया थीटा, तो ये पूरा एंगल 180 होता है, 180 होता है, तो ये कितना बचा, ये बचा 180 माइनस, मैथ देखिए अब आप इसकी, इसमें ज्योमेट्री लगी हुई है, क्या है इसकी ज्यामिति सुनिए जरा, देखिए समझिए। अब देखो अगर मैं इसको, मैंने नाम दे दिया सी, ये, ये मैं नाम दे रहा हूं ए, इसे मैंने नाम दे दिया बी, तो मेरे पास ट्रायंगल दो बन गए, एक ट्रायंगल बन गया ए ओ बी सी का और दूसरा ट्रायंगल बन गया बी ओ सी का। तो मैं सबसे पहले इस ट्रायंगल की बात करूं, अगर मैं इस, तो मैं तीन फार्मूले लिखता हूं आपको, तीन सिचुएशन, ट्रायंगल के अंदर तीन सिचुएशन होती हैं, वो मैं यहां लिख रहा हूं, जरा देखो कितने काम की चीज है। ये एक ट्रायंगल मान लो, इस ट्रायंगल का ये एंगल नाम दे दो ए, इसका नाम दे दो बी, इसको नाम दे दो सी, और ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल हमने यहाँ पर डिनोट कर दी। इस एंगल का नाम क्या है, सी है, इस एंगल का नाम क्या है, ए है, इस एंगल का नाम क्या है, बी। और जो बी एंगल होता है उसके सामने की जो साइड होती है वो बी होती है, और सी एंगल के सामने की साइड सी होती है, और ए एंगल के सामने की साइड ए होती है। अब इनमें रिलेशन, साइड और एंगल का रिलेशन देखिए, साइड और एंगल का रिलेशन, साइड और एंगल का रिलेशन, साइड और एंगल में संबंध। आपको मैं इनमें संबंध बताता हूं, रिलेशन बता रहा हूं, relation, relation between side and angle क्या है सुनो। सबसे पहले मैंने लिखा, मैंने लिखा कॉज ए, मैंने लिखा कॉज ए, कॉज ए बराबर फार्मूला होगा B square plus C square minus A square upon होगा टू बी सी। इसी प्रकार होगा कॉज बी, कॉज बी बराबर होगा A square plus C square minus B square upon होगा टू ए सी। इसी प्रकार कॉज सी बराबर होगा, कॉज सी बराबर क्या होता है B square plus A square minus C square और अपॉन टू ए बी। देखा तीन फार्मूले हैं, ये तीन फार्मूले बहुत अच्छे हैं, मैं इनकी पहचान बताता हूँ याद करने का। देखो ए है यहाँ तो ए माइनस में जाएगा, बी सी नीचे आएंगे, बी है यहाँ तो बी माइनस में जाएगा, ए सी नीचे आएंगे, सी है यहाँ तो सी माइनस में जाएगा, ए बी नीचे आएंगे। देखो तरीका याद करने का, ये याद करने का मैंने आपको वे बता दिया। अब मैं इन फार्मूले का यूज करके ये निकाल सकता हूं। देखो कैसे, मुझे ये वाला, ये वाली, ये, ये निकालना है, मुझे ये वाली साइड निकालनी है मुझे। तो मैं कौन से ट्रायंगल में आ गया, मैं आ गया ट्रायंगल बीओसी में। तो मैंने यहां लिखा ट्रायंगल बीओसी में, यहां लिख रहे हैं in triangle BOC, in triangle BOC. अब बीओसी क्या है, बीओसी में देखो ये वाली, ये वाला एंगल ले रहे हैं हम, तो इसके सामने की जो साइड है ये वाली माइनस में जाएगी। देखो ना, जो एंगल लेते हैं वो माइनस में जाता है, जो एंगल लेते हैं वो माइनस में जाता है, जो एंगल यहां पर शो होता है वो माइनस में जाता है। आप एंगल कौन सा ले रहे हो, थीटा, तो उसके सामने की साइड का में जाएगी माइनस में, यानी ये वाली साइड मुझे निकालनी है। अगर मैं इसको नाम दे दूं एक्स और इसको नाम मैं दे दे रहा हूं वाई, मुझे बाद में देना होगा इसलिए अभी मैंने लिख दिया एक्स और वाई। तो ये वाले, मैं इस ट्रायंगल में हूं, अभी इसकी बात नहीं करते, तो मैं एक्स निकालूंगा तो ये वाली साइड कहां जाएगी, माइनस में जाएगी। अब मैं लिखूंगा कॉस थीटा बराबर, ध्यान से देखो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके। कॉस थीटा बराबर मैं लिखूंगा तो मेरे पास दो साइड तो पहले आएंगी, R square plus L square minus X square और अपॉन में आएगा टू एल आर। देखो अरे भाई इसको हमने देखो यहां से देखो ना, ए तीन साइड होती हैं, जो एंगल के सामने आएगी वो माइनस में जाएगी, जो एंगल के सामने आएगी, देखो एंगल के सामने ये एंगल बी है तो इसके सामने कौन सी साइड होती है, बी के सामने बी साइड होती है, माइनस में चली गई। ऐसे ही थीटा एंगल ले रहे हो, थीटा के सामने एक्स माइनस में चला जाएगा, बाकी प्लस में आएंगे, तो बस थीटा के सामने वाला माइनस में फेंक दिया, बाकी प्लस में आ गए। ये तरीका है इसका। अब हमने क्या करा, क्रॉस गुणा की, भाई इसको एक्स को निकालना है, भाई मुझे ये डिस्टेंस तो मालूम है ना, ये भी मुझे मालूम है, मुझे निकालना क्या है, एक्स, एक्स निकालनी है इन दोनों के रिस्पेक्ट में, इसके और इसके और इस थीटा के रिस्पेक्ट में मुझे एक्स फाइंड करना है। तो एक्स निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा, क्रॉस गुणा करना होगी, एक्स को अलग करना होगा तभी तो निकलेगा। तो मैं सबसे पहले गुणा करता हूं, तो two L R cos theta, तो मैंने यहां लिखा two L R cos theta R square plus L square minus X square, तो आ गया R square plus L square minus X square. X square को इधर ले आओ, प्लस हो जाएगा, आर स्क्वायर ऐसी रहने दो, एल स्क्वायर रहने दो, ये उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा two L R cos theta. देखो एक्स निकलने लगा, अभी नहीं निकला है, अभी थोड़ा और वर्क करना है। आप क्या करें, अब एक काम कर सकते हैं, आर स्क्वायर इसमें से कॉमन ले लो, आर स्क्वायर कॉमन ले लोगे तो आर स्क्वायर जब कॉमन लोगे तो ये आर स्क्वायर इसके नीचे जाएगा और आर स्क्वायर इसके भी नीचे जाएगा और आर स्क्वायर इसके भी तो नीचे जाएगा, इसके भी नीचे चला गया। अब एक्स स्क्वायर ऐसी रहा, आर स्क्वायर ऐसी रहा, आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, वन आ गया। एल स्क्वायर आर स्क्वायर ऐसी रहा, ये एक आर कैंसिल हो गया तो हो जाएगा टू एल अपॉन आर, ये आ गया। अब एक काम आप समझ सकते हो, देखो यहां एक समझने की चीज है, एल स्क्वायर बहुत छोटा होता है भाई, L square is comparison to R, L L जो है वो कंपैरिजन टू आर के बहुत छोटा है। अब इसका स्क्वायर और छोटा हो जाएगा क्योंकि छोटी चीजों का स्क्वायर छोटा होता है। देखो ये आपको मैं एक चीज समझाता हूं, वन अपॉइंट टू छोटा है, इसका स्क्वायर करोगे तो देखो और छोटा हो जाएगा, बढ़ेगा नहीं, छोटा हो जाएगा, वन अपॉइंट फोर हो गया। इसका भी अगर स्क्वायर करोगे तो देखो और छोटा हो जाएगा। क्या सीखा, जैसे देखो पॉइंट टू का स्क्वायर पॉइंट जीरो फोर, तो जीरो टू बड़ा होता है, ये तो और छोटा हो गया, ये बड़ी है अमाउंट, ये बड़ा है और ये छोटा है, ये देखो बड़ा है, ये छोटा है, ये देखो बड़ा है और ये छोटा है। क्या सीखा? सीखा हमने ये कि जो छोटी अमाउंट होती हैं उनका स्क्वायर जब हम करते हैं तो वो और छोटा हो जाता है, छोटी अमाउंट्स का स्क्वायर और छोटा हो जाता है। तो एल पहले से ही छोटा था, उसका स्क्वायर करोगे तो और छोटा हो जाएगा, उसे आर स्क्वायर एक बड़ी अमाउंट से भाग दोगे तो वो और छोटा हो जाएगा। इसका मतलब L square upon R square एक नेग्लिजिबल है। क्या है? नेग्लिजिबल है, तो इसको हम छोड़ देंगे। क्या करेंगे? छोड़ देंगे। ये हमने एक्स्ट्रा बताया था, मिटा देना है। समझ गए होगे, ये तो सरल चीज है, आप जानते हैं, लेकिन मैंने फिर भी बता दिया था। तो हम लिखेंगे L square upon R square को छोड़ने पर छोड़ने पर। तो अब क्या हो जाएगा, अब हमारे पास हो जाएगा x square r square one minus two L by r cos theta. भाई देखो आर स्क्वायर आ गया, वन आ गया, माइनस आ गया, ये टू एल आ रहा, ये आ गया। आपको ये कहा, ये तो लिख दिया छोड़ने पर, तो इसको क्यों ले। चलिए बहुत अच्छा। अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम एक काम कर सकते हैं, इस पे से स्क्वायर हटा के रूट चढ़ा सकते हैं। तो हमने क्या करा, एक्स पे से स्क्वायर हटा के रूट चढ़ा दिया, स्क्वायर रूट इसे बोलते हैं। तो आर स्क्वायर ये हो गया, अंदर क्या बचा, अंदर बचा हमारे पास one minus two L by r cos theta. अब स्क्वायर है तो ये तो स्क्वायर से अपना रूट हटा के बाहर आ जाएगा, तो ये बाहर आ गया। अब ये अंदर रह गया रूट के, ये रूट के अंदर है। और हम जानते हैं कि अगर किसी की, किसी के ऊपर रूट होता है तो उसकी पावर हाफ होती है। जैसे, जैसे मैं आपसे कहूं x बराबर है, x बराबर है, x बराबर लिखा है रूट फाइव, तो इसका मतलब ये होता है x बराबर रूट फाइव है तो इसका मतलब ये भी होता है, देख लो, यानी कि रूट फाइव भी सही है। आप बोलो x equal to root five okay, और आप बोलो x equal to five की पावर हाफ, ये भी सही है, दोनों बराबर हैं। रूट का मतलब होता है पावर हाफ, तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं इसका, इसकी जगह पावर हाफ लगा सकता हूं। तो मैंने x बराबर लिखा, x बराबर मैंने लिखा r one minus two L by r cos theta की पावर हाफ। अब यहां पर हम एक प्रमेय थ्योरम का यूज करेंगे, बाइनोमियल थ्योरम का यूज करेंगे, या हम लिख दें द्विपद प्रमेय। द्विपद प्रमेय इंग्लिश में कहते हैं बाइनोमियल थ्योरम। भाई द्विपद माने बाइनोमियल और प्रमेय माने थ्योरम, तो बाइनोमियल प्रमेय का यूज करेंगे। बाइनोमियल प्रमेय हमें क्या सिखाती है कि जो पा-, जो पावर होती है वो अंदर यहां मल्टीप्लाई हो जाती है सेकंड टर्म से। ये फर्स्ट टर्म है और ये सेकंड टर्म है, द्विपद है, पद कितने होने चाहिए, दो, तो देखो एक पद और ये दूसरा पद, तो पद कितने हो गए, दो पद हो गए, तो दो पद हो गए तो द्विपद प्रमेय लग जाएगी। द्विपद प्रमेय क्या होती है कि जो पावर होती है वो कौन से वाले टर्म के पास चली जाती है, सेकंड वाले टर्म के पास, तो इसका मल्टीप्लाई कहां होगा, यहां होगा, तो यहां पर हम इसका मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो ये हो गया हाफ का मल्टीप्लाई, ये यहां से आया है हाफ, हाफ से हाफ, ये, ये टू से टू कैंसिल हो गया। देखो मैं एल थोड़ा अच्छा बना देता हूं, टू से टू कैंसिल हो गया, तो क्या बचा मेरे पास? मेरे पास बचा वन एल बाई are और बचा कॉस थीटा। ये टू से टू कैंसिल हो गया, फिर से सुनिए, टू से टू कैंसिल हो गया। अब हमने क्रॉस गुणा की तो ये हो गया आर का मल्टीप्लाई are में करेंगे, एल कॉस थीटा, और ये एक आर नीचे भी तो है, आर से आर कैंसिल हो गया तो एक्स बराबर हो गया R minus L cos theta. ये वैल्यू निकल के आई एक्स की। देखा इतना वर्क हमें करना पड़ा एक्स को फाइंड करने के लिए। और एक बात याद रखो, जब तक एक्स नहीं आएगा आप यहां पर पोटेंशियल नहीं निकाल पाएंगे। अब हम इसी प्रकार क्या करेंगे, ये वाई को भी फाइंड करेंगे। तो वाई को फाइंड करने के लिए कौन सा ट्रायंगल लेंगे? हमने अभी कौन सा ट्रायंगल लिया था? बीओसी लिया था, बीओसी ट्रायंगल लिया था। देखो बीओसी, अब कौन सा ट्रायंगल लेंगे? अब एओसी लेंगे। तो हम लिखेंगे एओसी ट्रायंगल में, क्या लिखेंगे? एओसी ट्रायंगल में। कौन सा ट्रायंगल में? एओसी। कौन सा ट्रायंगल आ गया? एओसी आ गया। एओसी में एंगल क्या है? एंगल है 180 माइनस थीटा। जब 180 माइनस थीटा है तो आपकी माइनस में कौन जाएगा इन फार्मूले के अकॉर्डिंग? जो माइनस, जो सामने होगा एंगल के। तो इस एंगल के सामने कौन है? इस एंगल के सामने बाई है, तो बाई कहां जाएगा? माइनस में जाएगा। बाई कहां जाएगा बच्चों? माइनस में जाएगा। तो बाई को माइनस में लेते हैं और फार्मूला यूज करते हैं। और यहाँ थीटा की जगह थीटा नहीं लिखेंगे, 180 माइनस थीटा लिखेंगे, क्योंकि एंगल भी तो बदल गया। तो हम लिखेंगे कॉस 180 माइनस थीटा बराबर बराबर L square plus R square और माइनस वाई स्क्वायर बटे two L R upon two L R. अब ट्रिग्नोमेट्री का एक फार्मूला होता है, हमने पढ़ा है, कॉस 180 माइनस थीटा बराबर माइनस कॉस थीटा। तो ये माइनस कॉस थीटा के बराबर होता है। एल स्क्वायर ऐसी रहा, आर स्क्वायर ऐसी रहा, वाई स्क्वायर ऐसी रहा, टू एल आर ऐसी रहा, क्रॉस गुणा हो गई तो ये आ गया L square minus plus R square minus Y square बराबर two L R cos theta. L square ऐसी रहा, आर स्क्वायर ऐसी रहा, ये इधर उठा लाए, ये इधर ले आए, बाई को उधर ले गए, तो हमारे पास आ गया बाई स्क्वायर बराबर बाई स्क्वायर बराबर L square plus R square plus two L R plus two L R cos theta. R square से डिवाइड कर दिया तो ये हो गया वाई स्क्वायर, या आर स्क्वायर इसमें से कॉमन ले लिया तो ये हो गया L square upon R square, R square upon R square plus two L R upon R square cos theta, ये वन हो गया। तो वाई स्क्वायर बराबर हो गया R square one plus L square बटे R square plus two L R R square, R cut गया है तो ये बच गया L by R cos theta. ये छोटा होता है, इसको छोड़ देंगे तो L square by R square को छोड़ने पर इसे छोड़ देंगे तो ये आ जाएगा वाई स्क्वायर बराबर R square one plus two L by R cos theta. देख रहे हैं आप, ये टर्म और ये टर्म दोनों में मैच करो, सेम टर्म है। देखो कौन कौन सी, देखो मैं आपको बताता हूं कौन सी, ये वाली टर्म यहां से मिलाओ, Y square X square R square R square one, इसमें भी वन है, इसमें भी देखो वन है, वन माइनस माइनस की जगह प्लस है, टू एल इसमें है, टू एल इसमें आर है, आर है कॉस थीटा, तो जाहिर है यही आएगा। बस फर्क क्या होगा, फर्क ये होगा यहाँ प्लस आएगा, तो हम निकाल के दिखा दे रहे हैं फिर भी। तो हमने क्या करा, इस पे से स्क्वायर हटाया तो ये आ जाएगा आर, और इसकी पावर कितनी हो जाएगी, इसकी पावर हो जाएगी half, two L by R upon cos theta into cos theta, और इसकी पावर हो गई हाफ, और हाफ होती है तो ये अंदर मल्टीप्लाई होता है किस द्विपद प्रमेय के अनुसार, तो वाई इक्वल टू आर, और ये हो जाएगा आपका one plus two L by R into half और कॉस थीटा। टू से टू कैंसिल हो गया तो वाई बराबर हो गया आर और one plus L by R cos theta. हमने क्या करा, वाई इक्वल टू आर और हमने मिला मल्टीप्लाई कर दी तो R L cos theta upon में हो गया आर, आर कैंसिल हो गया तो y equal to R L plus cos theta, R y equal to R plus L cos theta. तो इसका मतलब ये हुआ एक्स और वाई की वैल्यू सेम आई है, देखो सेम, बिल्कुल सेम है, लेकिन यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है। इसका मतलब ये ज़्यादा डिस्टेंस है, ये बड़ी डिस्टेंस और ये छोटी डिस्टेंस है क्योंकि माइनस है। इसका मतलब हमें दिख भी रहा है कि वाई जो है बड़ा था, इसीलिए वाई बड़ा भी आया है। तो आप प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं कि वाई बड़ा है। अभी ये डेरिवेशन पूरा नहीं हुआ, अभी इसमें हम और वर्क करेंगे तब कहीं जाके भाई हमें पहले तो डिस्टेंस निकालनी थी, डिस्टेंस हमने निकाल ली। अब इसका बचा हुआ पार्ट, रेस्ट पार्ट हम इसके नेक्स्ट वीडियो को अभी बताएंगे। Thank you. देखिए स्टूडेंट्स, अभी हमने एक्स और वाई के मान निकाले थे, तो मुझे याद है एक्स का मान क्या आया था, तो एक्स का मान आया था R minus L cos theta और वाई का मान आया था R plus L cos theta. अब इन दोनों के आधार पर मैं यहाँ पर नेट पोटेंशियल निकालूंगा तो लिखूंगा माइनस क्यू के कारण सी पर विभव। हमने लिखा माइनस क्यू चार्ज के कारण माइनस क्यू चार्ज के कारण के कारण बिंदु सी पर वैद्युत विभव कितना होगा? तो B minus बराबर के क्यू अपॉन, अपॉन में जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस है बाई, यानी ये वाली, तो हम लिख देंगे यहाँ R plus L cos theta. अब हम इसी प्रकार लिखेंगे प्लस क्यू चार्ज के कारण बिंदु सी पर वैद्युत विभव, यहां लिखेंगे बी माइनस बी प्लस कर देंगे तो फिर से यही आएगा, नीचे का साइन बदल जाएगा, बदल गया साइन। अब हमें निकालना है रिजल्टेंट परिणामी विभव, तो लिखेंगे बिंदु सी पर, बिंदु सी पर परिणामी, परिणामी वैद्युत विभव कितना आएगा? वैद्युत विभव बी बराबर हो जाएगा बी माइनस बी प्लस। अब क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। आप दोनों की वैल्यू रख दो, तो ये वाली माइनस की वैल्यू यहां रख दी, प्लस की वैल्यू यहां रख दी, R plus L cos theta. आप देखिए यहां से देखें आप के क्यू कॉमन आ गया, तो के क्यू कॉमन ले लो, तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा वन माइनस, नीचे बचेगा माइनस का वन बचेगा, R plus L cos theta बचेगा। और क्या, इधर की डिस्टेंस आई, देखो थोड़ा सा फर्क है, यहां पर हमने लिखा है माइनस क्यू, यहां प्लस और यहां माइनस, भाई प्लस वाली है ना, तो ये कम होगी ना भाई, प्लस चार्ज के प्लस चार्ज के पास है तो इसका मतलब ये कम वाली डिस्टेंस आई, यहाँ ज़्यादा। तो अब हमने यहाँ पर भी चेंज करेंगे, बी प्लस के कारण ये आ गया। अब देखो ऐड, इसको ऐड कर रहे हैं, क्योंकि कॉमन आ गया तो यहाँ पर लिखेंगे plus one upon R minus L cos theta. करना क्या है, करना ये है कि इसकी गुणा इसमें करनी है और इसकी गुणा इसमें करनी है। कर दे रहे हैं गुणा, तो गुणा हमने की, देखो आया हमारे पास के क्यू, तो ये हो जाएगा L cos theta minus R, और ये हो जाएगा R, R plus L cos theta.
आर का मल्टीप्लाई are में करा, एल का मल्टीप्लाई एल में किया, कॉज का मल्टीप्लाई कॉज में, ये आया। आर से R cancel, L cos L cos add हो गया, टू एल कॉज हो गया, तो के बी बराबर क्या आया, बी बराबर आया के, के आ गया, क्यू आ गया और आ गया टू एल। ये भाई L cos theta, L cos theta क्या हो गया, two L cos theta upon, upon में आ गया R square minus L square cos square theta. ये टू क्यू एल क्या बन गया, ये बन गया पी। देखो इन तीनों से एक दो तीन, टू क्यू या Q two L, Q two L, इनसे क्या बनता है, इनसे बनता है पी। तो इसकी जगह लिख देंगे के पी, के पी कॉस थीटा, और नीचे लिख देंगे R square L square cos square theta. अब लिखेंगे condition, L square cos square theta बहुत छोटा है आर के कंपैरिजन में, R square is greater, greater much much greater than किससे, L square cos square theta से। तो हमने क्या करा, इसको छोड़ दिया, तो इसका मतलब ये आ गया अतः, अतः, अतः या सो क्या रिजल्ट आया, के पी कॉस थीटा और आर स्क्वायर। अब आपको मैं दोनों कंडीशन बताता हूं, अक्ष वाली और निरक्ष वाली। अब सबसे पहले अक्ष के लिए, अब देखना वो दोनों फार्मूले आएंगे इससे। अक्ष के लिए, अक्ष के लिए कैसे आएगा, अक्ष के लिए निकालने के लिए क्या करोगे आप, कॉस को जीरो कर दो। क्यों, क्योंकि अक्ष पर तो एंगल कोई बनेगा ही नहीं भाई। अक्ष पर कैसे आओगे, ये जो लाइन है इसको नीचे लाओगे ना, अक्ष पे आने के लिए क्या करो, ये, ये पॉइंट कहाँ आना चाहिए, नीचे लाओ नीचे लाओ, तो एंगल कम होता जाएगा। देखो देखो यहां लाना है इसको, इस पॉइंट को यहां लाना है झुका के, तो आप इसको डाउन करोगे, ऐसे डाउन करते जाओ डाउन करते जाओ, ये एंगल कम हो रहा है, डाउन करते जाओ एंगल यहाँ आ गया, यही तभी तो आओगे अक्ष पर। तो देखो एंगल खत्म हो गया, जीरो आ गया, तो इसीलिए हम यहाँ जीरो लेंगे। जब कॉस जीरो लेंगे तो ये आ जाएगा बी बराबर के पी कॉस जीरो डिग्री और आर स्क्वायर, जीरो का मान वन होता है तो बी बराबर आ गया के पी अपॉन आर स्क्वायर, यही तो आया था अक्ष का। अब लेकिन निरक्ष के लिए, निरक्ष के लिए तो निरक्ष के लिए क्या लेंगे, थीटा इक्वल टू कितना लेंगे, 90। यहां थीटा क्या लिया था, यहां थीटा क्या लिया था, जीरो डिग्री, यहां कितना लेंगे, 90। क्यों लेंगे, क्यों, क्योंकि आप यहां पे आओगे, यही तो है निरक्ष, तो इसको बढ़ाओ, बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, ये थीटा बढ़ रहा है, देखो थीटा बढ़ रहा है, जब ये लाइन बढ़ेगी तो थीटा बढ़ेगा, और ये पॉइंट जब यहाँ आ जाएगा तो ये 90 बन जाएगा, जब ये पॉइंट यहाँ आएगा तो 90 बन जाएगा, तो इसका मतलब 90 लेंगे। और जब 90 लेंगे तो बी इक्वल टू आ जाएगा के पी कॉज 90, और कॉज 90 की वैल्यू 0, इसका मतलब ओवरऑल सब 0। और मुझे आपको याद होगा कि निरक्ष पर 0 आया था। Thank you very much, practice करिए, बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन बताए हैं। इन डेरिवेशन के माध्यम से आप इस चैप्टर के सारे न्यूमेरिकल्स कर सकते हैं। Thank you.